हेलो दोस्तों, April का महीना बहुत ही बिजी होने वाला है। बहुत सारी कंपनियां अपने रिजल्ट्स लाने वाली हैं और dividend का भी अनाउंसमेंट करने वाली है। तो आज के वीडियो में हम छह कंपनियों के बारे में बात करने वाले हैं जिनके रिजल्ट्स और dividend दोनों ही आने वाले हैं। और ये छह ही नहीं, आने वाले दिनों में बहुत सारे नए नाम भी आएंगे क्योंकि कंपनियां अपने जो डिविडेंड्स की डेट है, रिजल्ट्स की डेट है, वो भी कंफर्म करने वाली है। तो हमारा जो चैनल है अर्ली फाइनेंशियल AZadi, जहां पर हम stock analysis, passive income, mutual funds के बारे में एनालिसिस करते रहते हैं, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं दोस्तों। तो देखिए, जो पहला नाम है वो है नेस्ले। आप यहां पर इंपॉर्टेंट डेट नोट करके रखिए, वो है April 12, बुधवार का दिन है जिस दिन इंटरिम dividend का अनाउंसमेंट होने वाला है और 21 April इस dividend की रिकॉर्ड डेट होने वाली है और पेमेंट जो है मई 8 से हो जाएगा। अब देखिए, जब हम नेस्ले को एनालिसिस करते हैं तो एक चीज मैंने यहां पर एनालिसिस की हुई है, एक चीज लेकिन बिल्कुल ध्यान में रखिएगा जब भी नेस्ले को एनालिसिस करते हैं कि उनका जनवरी से दिसंबर, ठीक है, जनवरी टू दिसंबर उनका ईयर होता है, यह ध्यान में रखना है। उनका April से मार्च जैसा सिस्टम नहीं होता है, ठीक है। तो जैसे यहां पर हम देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 2020 में दो सौ रुपए का dividend, 2021 में भी दो सौ रुपए का dividend और 2022 में 195 रुपीस का उन्होंने dividend डिक्लेयर किया हुआ था, ठीक है। और अभी पहला इंटरिम dividend आ रहा है क्योंकि अभी जो रिजल्ट आएंगे वो एक्चुअली नेस्ले के लिए क्वार्टर वन के रिजल्ट आने वाले हैं, मतलब जनवरी से मार्च बाकी जो भारतीय कंपनियां हैं जितनी भी मैं डिस्कस करने वाला हूं, मैक्सिमम जो भारत की कंपनियां हैं उनके फाइनल रिजल्ट्स आएंगे, लेकिन नेस्ले का जनवरी से मार्च क्वार्टर वन का रिजल्ट आएगा। तो अभी जो dividend होगा वो नेस्ले के लिए इंटरिम dividend होने वाला है, ठीक है। अगर मैं शेयर प्राइस देखूं नेस्ले का, अगर आप यहां पर देखेंगे कुछ 19,704 के आसपास है, बहुत ज्यादा शेयर प्राइस है। तो dividend यील्ड भी अगर आप देखेंगे तो ये 1% के आसपास की नेस्ले में dividend यील्ड बन रही है दोस्तों। कुछ बड़े ब्रांड्स जैसे कि मैगी है, नेस्कैफे, ये सब ब्रांड को नेस्ले ओन करती है। पहला नाम नेस्ले, दूसरा नाम है दोस्तों टीसीएस। April 12 उनका भी रिजल्ट आने वाला है, बुधवार का दिन है और टीसीएस का फाइनल रिजल्ट यहां पर आने वाला है, ठीक है। और टीसीएस की हिस्ट्री रही है, जब भी हम dividend की बात कर रहे हैं, हर क्वार्टर मतलब हर तिमाही में टीसीएस की तरफ से dividend का अनाउंसमेंट होता है। अब टीसीएस का जो बिजनेस है, उनकी जो एनालिसिस है, ऑलरेडी वो वीडियो आ चुका है, लाइव है, आप चेक कर सकते हैं। मैंने लिंक यहां पर दी हुई है, आप ऊपर चेक कर सकते हैं, जहां पर मैंने बिजनेस, dividend सब चीजों को डिस्कस किया हुआ है। अब देखिए, जैसे 2001 का 21 का फाइनेंशियल ईयर, सॉरी 2021 का फाइनेंशियल ईयर उन्होंने 38 का dividend दिया था, 2022 में आप देखेंगे 43 का dividend दिया था और अभी जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है 2023 में ऑलरेडी 91 रुपीस का dividend हो चुका है। बहुत ज्यादा dividend है, लेकिन उसका एक कारण भी है कि जो जनवरी का महीना था उसमें उन्होंने एक स्पेशल dividend दिया था। अगर वो स्पेशल dividend नहीं हो, होता होता तो आठ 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 करके चौबीस रुपए dividend होता, लेकिन वो स्पेशल dividend था तो इसके लिए सिक्सटी सेवन रुपीस का dividend था। और April 12 को हमको पता चलेगा एक और dividend जो कि हमको पता चलेगा। तो ये जो 91 है ये नंबर से हमको और ज्यादा आगे कुछ नंबर हमको देखने को मिल सकता है, ये हमको 12 तारीख को पता चलेगा जब हम टीसीएस की बात कर रहे हैं। तीसरा नाम है दोस्तों इन्फोसिस। इन्फोसिस की तरफ से दोस्तों साल में दो बार dividend आता है। पहला dividend क्वार्टर टू के रिजल्ट्स के बाद, मतलब जो अक्टूबर का महीना होता है, जब क्वार्टर टू खत्म होता है, सितंबर एंड में खत्म होता है, अक्टूबर में रिजल्ट आता है, उस समय में वो dividend डिक्लेयर करते हैं। सब मैं आपको दिखाता हूं।
मीटिंग डेट ध्यान में रखिएगा, April तेरह को है जब ये दूसरा dividend इन्फोसिस की तरफ से आ रहा है। हमारे चैनल अर्ली फाइनेंशियल AZadi में बहुत ही जल्दी इन्फोसिस का भी प्रीव्यू वीडियो आ रहा है दोस्तों, तो उसको भी आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। अब देखिए पिछले कुछ सालों का मैं डेटा लाया हूं, जहां पर जैसे मैंने कहा अक्टूबर में एक dividend आ रहा है और दूसरा dividend आ रहा है April के महीने में डिक्लेयर हो रहा है। तो उनकी जो भी एक्स डेट है, रिकॉर्ड डेट है, वो मई के महीने में आ रही है, ठीक है। तो जैसे अक्टूबर में 2021 में dividend बारह रुपया का आया था, फिर फाइनल dividend पंद्रह का आया था। तो देखिए 2021 का जो टोटल dividend था सत्ताईस रुपए का था। 2022 का अगर आप देखेंगे थर्टी वन रुपीस का dividend था। तो अगर मैं अभी का अगर शेयर प्राइस देख लूं, आपके सामने ही मैं एक जल्दी से उनकी जो dividend यील्ड को देख लेता हूं, तो अभी शेयर प्राइस है 1428, ठीक है। और पिछला फाइनेंशियल ईयर थर्टी वन रुपीस का dividend दिया था और 1428 का अभी का उनका शेयर प्राइस है। बट अगेन देखिए शेयर प्राइस के ऊपर सब कुछ मैटर करता है। अगर आपने इन्फोसिस को हजार में खरीदा है तो आपकी यील्ड जो है बहुत ज्यादा हो सकती है, या फिर बिल्कुल बुल मार्केट में 1700 में खरीदा है या 1800 में खरीदा है तो फिर यील्ड उतनी ज्यादा नहीं रहेगी। तो इसलिए मैंने आज का प्राइस लिया है। तो देखिए थर्टी वन रुपीज का dividend पिछले साल चौदह सौ अट्ठाईस सपोज आपके पास है, तो जो dividend यील्ड जो है इन्फोसिस के केस में लगभग टू परसेंट की बन रही है दोस्तों। तो अब का जो फाइनेंशियल ईयर है, अभी जो फाइनेंशियल ईयर 22-23 जो है, सोलह रुपए पचास पैसे का एक dividend ऑलरेडी अक्टूबर के महीने में घोषित हो चुका है। हमको पता चलेगा किस दिन, April तेरह को, कि जो फाइनल dividend है वो क्या आने वाला है, वो हमको April तेरह को पता चलेगा। इंपॉर्टेंट नंबर जो है यहां पर होने वाला है 31। देखना पड़ेगा कि 31 का जो आंकड़ा है इन्फोसिस का dividend पार कर पाता है कि नहीं। दोस्तों तीन नाम हुए हैं, तीन नाम और बाकी है। उससे पहले दोस्तों एक इंपॉर्टेंट न्यूज है आपके लिए। क्वार्टर फोर के रिजल्ट्स आ रहे हैं। हमारा जो Telegram ग्रुप है वहां पर बहुत सारी डिटेल्स हम आपके साथ शेयर करते रहेंगे related to result, personal finance, passive income, dividends, mutual fund और स्टॉक एनालिसिस से जुड़ी हुई 3300 से बड़ी की कम्युनिटी है। आप भी इस कम्युनिटी का हिस्सा हो सकते हैं, जहां पर लॉन्ग टर्म में हमारा अर्ली फाइनेंशियल फ्रीडम का उद्देश्य है दोस्तों। चौथा नाम है दोस्तों icici securities. April 19 बुधवार के दिन उनके द्वारा dividend डिक्लेयर होने वाला है। फाइनल रिजल्ट्स भी आएगा और साल में दो बार dividend आता है। बहुत ही अच्छी dividend यील्ड पिछले कुछ सालों से आ रही है। जैसे 2021 में आप देखेंगे इक्कीस रुपया पचास पैसे का dividend था, 2022 में देखेंगे चौबीस रुपया का उनके द्वारा dividend आया था। तो मैं यहां पर जल्दी से जो dividend की एनालिसिस है वो भी कर लेता हूं। जैसे icici securities अभी तो खैर ये साल ब्रोकिंग फर्म्स हैं उनके लिए थोड़ा टफ रहा है। जैसे पिछले साल इस समय में 630 के आसपास में शेयर प्राइस था, अभी आप देखेंगे शेयर प्राइस बहुत गिरा हुआ है। तो भी मैं आज का प्राइस मैं यहां पर लेता हूं 428 का फॉर एग्जांपल अभी शेयर प्राइस चल रहा है किसका, icici securities का। तो 428 का अगर मैं शेयर प्राइस लूं और पिछले साल का अगर मैं जो dividend था चौबीस रुपया, मैं उसके साथ अगर मैं एनालिसिस करता हूं तो जो dividend यील्ड जो हो रही है अच्छी खासी हो रही है। इनफैक्ट ये लगभग 5.6% की dividend यील्ड हो रही है। लेकिन एक और बात है, 2021-22 में अच्छा खासा बुल रन भी चल रहा था जब हमने स्टॉक मार्केट में देखा था, और स्टॉक मार्केट अच्छा करेगी तो icici securities भी अच्छा करेगी। तो पिछले साल जैसे मैंने आपको बताया कि शेयर प्राइस छह सौ बावन का भी पांच जो है बावन वीक का उनका हाई रहा है। तो अगर मैं मान लूँ कि समझ लीजिए साढ़े पाँच सौ का भी कोई इन्वेस्टर की खरीदी है तो भी उनको चौबीस रुपया मिला है, फोर पॉइंट थ्री परसेंट की यील्ड है। कोई इन्वेस्टर 630 में भी इंटर किया हुआ है तो भी उनको 3.8 परसेंट का यील्ड मिल रहा है। लेकिन देखिए जो बिजनेस होता है, जैसे अभी स्टॉक मार्केट का जो बिजनेस है, ये भी मैं मानता हूं धीरे धीरे कि ये भी थोड़ा साइक्लिकल होता है। अभी मार्केट में हम खुद देख पा रहे हैं, आप भी ये वीडियो देख रहे हैं तो थोड़े सेंटिमेंट्स खराब है, क्योंकि इन्वेस्टर्स को पिछले 18 महीने से बहुत अच्छे एक्सपीरियंसेस नहीं हुए हैं और ये चीज ब्रोकिंग कंपनियों को भी इफेक्ट करती है। जैसे यहां पर मैं उनके रिजल्ट्स लाया हुआ हूं, quarter three F Y twenty two मतलब अक्टूबर से दिसंबर 2021 में आप देखेंगे 380 करोड़ के प्रॉफिट हुए थे, ठीक है, ये आप देख रहे हैं 380। अभी आप प्रॉफिट देखेंगे घटकर 280 करोड़ हो गया है, ये क्वार्टर थ्री अभी का जो अक्टूबर से दिसंबर का डेटा है। तो ये क्या कारण हो सकता है, क्योंकि अभी जो है जैसे मार्केट बहुत ही अच्छा बुल रन चल रहा था, इनफैक्ट 2021 में हमने बहुत आईपीओज भी देखा था, तो आईपीओज जो है इन्वेस्टमेंट बैंकिंग का जो इंपैक्ट बिजनेस है वो भी इंपैक्ट हुआ होगा, अलग अलग बिजनेस इंपैक्ट हुआ होगा। तो इस साल भी मैं देख पा रहा हूं कि शायद जैसे पिछले साल चौबीस रुपए का dividend आया था दोनों dividend को मिला के, अभी का dividend already interim dividend comparatively थोड़ा सा कम आया हुआ है। अब फाइनल dividend देखते हैं कि चौबीस रुपया का जो नंबर है उसको पार कर पाता है कि नहीं, जो कि मुझे लगता है उसके चांसेस बहुत ही कम होने वाले हैं। लेकिन एक स्ट्रॉन्ग dividend स्टॉक तो बिल्कुल है ही icici securities. अगला नाम है दोस्तों hcl Tech। यहां पर कुछ कंसिस्टेंसी पिछले कुछ सालों से dividend पर दिख रही है। हमने जब dividend एनालिसिस की थी तो हमने देखा था कि अक्टूबर 2021 से कंपनी ने पॉलिसी बना ली कि जो भी वो प्रॉफिट करेंगे उस प्रॉफिट का 75% या उससे ज्यादा वो एज ए dividend अपने शेयर होल्डर्स के साथ जो है पे आउट हो जाएगा। बहुत ही वो पॉजिटिव था और पिछले इसलिए दो साल से अच्छा dividend भी आ रहा है। तो 20 अप्रैल को नोट करके रखिए, गुरुवार का दिन है, जिस दिन जो कंपनी है अपना dividend का डिक्लेरेशन करने वाली है, फाइनल रिजल्ट भी उनके आने वाले हैं। और जैसे टीसीएस में हमने देखा हर तिमाही में उनका dividend आता है, सिमिलरली इनका भी dividend हर तिमाही में आता है। और April 28 को भी नोट करके रखना है क्योंकि 28 तारीख को रिकॉर्ड डेट है। तो देखिए फाइनेंशियल ईयर 21 में देखेंगे छब्बीस रुपया का dividend, फाइनेंशियल ईयर 22 अगर आप देखेंगे 44 रुपया का dividend, ठीक है। शेयर प्राइस अभी अगर मैं आपको लाइव यहां पर बताऊं, अलग अलग शेयर प्राइस अगेन मैं बोल रहा हूं, dividend यील्ड डिपेंड करता है आपकी बाइंग के ऊपर। मैं आज का प्राइस ले रहा हूं, आज का प्राइस क्या है एक हजार पिचासी। तो फॉर एग्जाम्पल एक हजार पिचासी है तो dividend यील्ड यहां क्या हो सकती है, जरा सा कैलकुलेट कर देते हैं आपके सामने ही। 1085 है और यहां पर हमको जो dividend यील्ड जो मिल रही है वो मिल रही है लगभग अभी के प्राइस में, ये पिछला पूरा फाइनेंशियल ईयर था, लगभग 4% की dividend यील्ड मिल रही है हमको कंपनी की तरफ से। तो एक अच्छी खासी dividend यील्ड कही जाएगी। अभी का भी जो फाइनेंशियल ईयर है 9 महीने खत्म हुए हैं, 3 क्वार्टर खत्म हुए हैं, ठीक है, और तीनों क्वार्टर में दस रुपए करके dividend आया है, दस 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 करके, तो टोटल तीस रुपए का dividend आया है। अब देखना है कि hcl Tech जो फोर्टी फोर रुपीज़ का जो आंकड़ा है उसको पार कर पाती है कि नहीं, ठीक है। जरूर कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा कि आपको लगता है कि dividend अच्छा आएगा, पिछले साल का जो dividend था 44 पूरे साल का उसको पार कर पाएगी कि नहीं, क्योंकि 30 का ऑलरेडी dividend आ चुका है, 14 या उससे ज़्यादा dividend हो पिछले साल का जो dividend नंबर है उसको वो पार कर सकती है। दोस्तों पांच नाम डिस्कस किए, छठवां नाम आ रहा है, लेकिन बहुत सारे दूसरे भी नाम आएंगे क्योंकि कंपनियां धीरे धीरे करके अपने फाइनल जो डेट्स हैं वो अपडेट करती रहेंगी और जैसे जैसे अपडेट करती रहेंगी नई इंफॉर्मेशन आएगी, हम आपको बताते रहेंगे। आखिरी नाम है bajaj auto। आप यहां पर देख सकते हैं मीटिंग डेट होने वाली है April 25 मंगलवार के दिन। फाइनल रिजल्ट भी आने वाले हैं bajaj auto की तरफ से। साल में सिर्फ एक बार dividend आता है, वो डिक्लेयर अभी इस समय में हो रहा है। अगर आप देखेंगे पिछले जो फाइनेंशियल ईयर में 5000 करोड़ का प्रॉफिट किया था, अभी 9 महीनों में लगभग 4200 करोड़ का प्रॉफिट किया हुआ है, क्योंकि प्रॉफिट पर बहुत कुछ dividend जो है निर्भर करता है। तो एक सौ बीस रुपया, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस करके dividend आया है 2020 में, 21 में, फिर पिछला जो फाइनेंशियल ईयर था वहां पर भी आप अगर आप देखेंगे तो अब देखते हैं कितना dividend आ रहा है। तो मैं जल्दी से यहां पर भी एनालिसिस कर लेता हूं। देखिए bajaj auto की जब हम बात कर रहे हैं, उनका शेयर प्राइस अब अगर आप देखेंगे three thousand, three thousand eight eighty five के पास में शेयर प्राइस है, ठीक है। तो 3885 अगर मैं प्राइस लेता हूं तो जो यील्ड जो बनती है 140 का मैं अगर dividend लेता हूं जो कि उन्होंने किया था, तो टोटल 3.6% की dividend यील्ड bajaj auto की तरफ से आ रही है, जो कि एक डिसेंट यील्ड कही जाएगी bajaj auto में। लेकिन जैसे नाइजीरिया के बिजनेस को लेकर थोड़ा सा भी तकलीफ है, बाकी कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिगर्स का बिल्कुल वेट रहेगा कि उनकी जो मोटरसाइकिल्स हैं वहां पर ग्रोथ हो, तो वो नंबर्स जो है वो भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे जब भी रिजल्ट आने वाला है। बट फिलहाल हम देख पा रहे हैं dividend यील्ड भी उनका स्ट्रांग है, dividend उनका अच्छा आ रहा है, एक सौ चालीस रुपये के आसपास में dividend आ रहा है। बाकी बहुत सारे नाम अगले कुछ दिनों में आने वाले हैं, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी इन छह नाम से। धन्यवाद आपके टाइम के लिए। चैनल को दोस्तों जरूर सब्सक्राइब करके रखिएगा। Thank you दोस्तों।